हाय दोस्तों, मैं हूं Kishan kush और मैं आज अपने Wild life पे जो Man vs wild show है, मैं उसके टास्क पर जा रहा हूं। मेरे साथ हैं मेरे कैमरामैन सोनू राणा। चलिए तो चलते हैं।
मेरे कुछ साथी हेलीकॉप्टर से मुझे यहाँ अलीगढ़ के जंगलों में छोड़ने जा रहे हैं। जैसे गुरु शिखरन का जंगल काफ़ी खतरनाक है और मैं यहाँ से कई दिनों का रास्ता तय करूँगा। यहाँ हेलीकॉप्टर नहीं उतर सकता, इसलिए मुझे यहाँ पर उतरना होगा, कूदना होगा। तो मैं पहले बैग फेंक देता हूँ, उसके बाद मैं खुद कूदूंगा।
दोस्तों मैं हूं बियर गिल्स का छोटा भाई Kishan kush और मैं आपको बताऊंगा कि इस जंगल में से किस तरह से हम निकल सकते हैं ज़िंदा वापस। अक्सर यहाँ पर 5000 लोग आते हैं, लेकिन उसमें से 10,000 लोग मारे जाते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये 10,000 लोग कैसे मारे जाते हैं, आते तो 5000 हैं, क्योंकि उनके माँ बाप भी तो उन्हें ढूंढने के लिए आते हैं, इसलिए 10,000 हो जाते हैं। चलिए चलता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कैसे। आओ मेरे कैमरामैन। तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये छोटा सा पहाड़ है कोई, इसे मुझे पार करना होगा। उसके बाद मैं आगे देखता हूँ क्या होता है। दोस्तों मुझे घूमते घूमते यहाँ काफ़ी देर हो चुकी है और मैं काफ़ी थक चुका हूँ। प्यास भी काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे, अच्छी खासी। दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कितना घना जंगल है, यहाँ से निकलना काफ़ी मुश्किल है और मैं इस वक्त प्यास से तड़प रहा हूँ। अगर मुझे जल्दी पानी नहीं मिला तो डिहाइड्रेशन से मेरी मौत हो सकती है। तो मैं पानी की कुछ कहीं से जुगाड़ करता हूँ। अरे वो देखो वहाँ कोई हलचल हो रही है, यहीं पर है। देखिए वो रहा वो रहा वो रहा वो रहा वो रहा वो रहा, वो भाग गया, वो भाग गया, भाग गया। बस ये आप तो यहाँ कोई टट्टी कर रहा था, जिसे बड़े और अमीर लोग पट्टी भी कहते हैं और इसे तरह तरह के नामों से बुलाया जाता है। कोई गांव में इसे लीती कहता है तो किसी कोई इसे पौधा कहता है। तो ये पॉटी कह देने से या इंग्लिश में लेटरिन कह देने से कोई मिठाई नहीं बन जाती है, रहती तो टट्टी ही है। लेकिन मुझे यहाँ पर कुछ मिला है प्यास बुझाने के लिए, थोड़ा पानी मिला है जो वो धोने के लिए लाया था, मैं इसे पी सकता हूँ। इससे मुझे काफ़ी एनर्जी मिलेगी और इससे भी काफ़ी स्वाद मिल सकता है। ठीक है, तो मैं अब आगे बढ़ता हूँ दोस्तों।
तो दोस्तों देख सकते हैं ऐसे जंगल में हमें शेर का खतरा तो बिल्कुल नहीं रहता है। शेर, ऐसी स्थिति में आपको थोड़ा शांति रहना चाहिए। ये गया है और मुझे इस तरह से तो यहाँ पर जानवरों से बचकर ही रहना चाहिए। चलिए मैं आगे देख, रात होने वाली है तो मैं यहाँ पर कुछ जुगाड़ करता हूँ अपने सोने के लिए। तो दोस्तों ऐसे जंगल में अगर आपको सोने के लिए कोई जगह चाहिए तो आप एक समतल जगह देख सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेरे लिए काफ़ी अच्छी जगह है और बस मुझे यहाँ कुछ सोने के लिए जुगाड़ करनी है। तो दोस्तों इसके लिए मैं यहाँ पर लकड़ियाँ इकट्ठा करके या पत्ते इकट्ठे करके कुछ नहीं करने वाला। मैं अपने घर से खुद लेकर आया हूँ एक चादर, उसको मैं बिछाऊंगा और यहाँ आराम से सो सकता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं अब आराम से सो सकता हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे खाने की ज़रूरत है। अब मुझे खाने का जुगाड़ करना होगा, वरना मैं भूख से मर सकता हूँ। कसम से बहुत तेज़ भूख लग रही है। तो मैं उसके लिए भी अपने घर से खाना लेकर आया हूँ। कौन खाएगा इतने जानवरों को मार मार के, मुझसे नहीं खाया जाएगा। तो आप ये देख सकते हो, मैं पराठा और एक मिर्च के साथ ये रोटी खाने वाला हूँ। तो दोस्तों मैं खाना खा चुका हूँ और ये रात भी हो चुकी है। मैंने अंडी का तेल लगा लिया है जिससे कीड़े मकोड़े मेरे पास नहीं आएंगे। चलिए मैं सो जाता हूँ। अब सुबह हो चुकी है, मैं मंजिल की तरफ चल रहा हूँ। शायद मुझे आगे कुछ बाहर निकलने का रास्ता मिल जाए, लेकिन मुझे अभी एक जंगल और पार करना है। दोस्तों यहाँ पर मुझे कुछ खाने को मिला है। ये देखिए, ये लाल फल इस जंगल में पाया जाता है जिसको हम गुलकांकरी कहते हैं। इसमें काफ़ी मात्रा में मुझे प्रोटीन मिलेगा और काफ़ी अच्छी दूर तक मैं इसकी सहायता से जा सकता हूँ। थोड़ा खा लूँगा तो पेट में थोड़ा आलन भी पड़ जाएगा। मुझे ऐसे ही फल और मिल जाएं दो चार तो मज़े ही आ जाएंगे।
तो दोस्तों आप जो जंगल देख रहे हो, मैं इसी जंगल की बात कर रहा था। ये काफ़ी घना जंगल है और अलीगढ़ के सबसे ख़तरनाक जंगलों में से एक है। यहाँ पर सांपों का खतरा सबसे अधिक बना रहता है। और जिस तरह से मैं जा रहा हूँ और मुझे सांप की आवाज़ अभी आ रही है, शायद यहाँ पर कोई सांप है। वो देखिए वहाँ पर है। तो देखिए ये रहा सांप, काफ़ी खतरनाक है और ये बहुत ही खतरनाक है। इसकी फुसकार से ये जानवर मर जाते हैं और ये अगर इंसान को काट ले तो पल भर में ख़त्म नहीं होगा, कम से कम 1 घंटा तो लगेगा ना। और तो मैं इसके लिए भी आपके लिए एक जुगाड़ बताता हूँ कि अगर ऐसा सांप मिल जाए तो कैसे उसको काबू में कर सकते हैं या उसे भगा सकते हैं। तो जैसा कि हमारी पुरानी फिल्मों में दिखाया गया है, बीन बजाता जा सपेरा, तो मैं बीन की आवाज़ निकालता हूँ। भाग गया नहीं भाग गया। तो अब मैं आगे बढ़ता हूँ, इस जंगल से बाहर निकलता हूँ। यार काफ़ी देर हो गई है, अब तो खुजली भी होने लगी है। तो दोस्तों ये दलदल है, अलीगढ़ की मानी जानी दलदल है और यहाँ पर मगरमच्छ बिल्कुल भी नहीं पाए जाते हैं। तेरी मगरमच्छ, इनके लिए भी मेरे पास जुगाड़ है। अरे रुक जा भाई यार, रुक जा, ये खाएगा? ले ले, नहीं खा रहा। ये देखिए मैं आलपेली में घर से लाया हूँ, शायद ये खा ले। ओह ओ रुक जा भाई, पहले तो मैं ही खा लेता हूँ। ये तू खा ले, ये ले। अरे भाई अब तो चला जा यार। तो देखा दोस्तों ये चला गया, अब मैं भी आसानी से जा सकता हूँ। मुझे सामने बस्ती दिखाई दे रही है, आप देख सकते हैं। तो मैं इस दलदल को पार करके तो बिल्कुल नहीं जाने वाला, क्योंकि इसमें मगरमच्छ है यार, मेरा आइडिया गलत निकला। तो मैं इधर होकर जाऊंगा किनारे किनारे। चलिए देखते हैं, शायद मुझे कोई वाहन मिल जाए। तो दोस्तों ये देख रहे हो ट्रैक्टर आ चुका है और मैं इस पर लटक कर जाने वाला हूँ।
हाय दोस्तों, मेरा नाम Kishan kush
हाय दोस्तों, मेरा नाम सोनू राणा।
और ये आपको Man vs wild कैसा लगा ये हमें आप अपने कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और लाइक करें
कमेंट करें।
और साथ में जो नीचे रेड बटन है उस सब्सक्राइब का, उसको ज़रूर दबाएं और हमारे आने वाले वीडियोस का मज़ा लें, और जो घंटी है साथ में वो भी ज़रूर दबाएं ताकि Notification आपके पास आता रहे।
Thank you.
Thank you.